नमस्कार। दिल की बीमारी से जीवन को होने वाले खतरे हाल के समय में कुछ अधिक हो गए हैं। स्वस्थ लोगों में भी सडन heart attack देखा गया है। Dil Se Dil Tak Healthy Heart टॉक शो हर भारतीय को हृदय रोग के बारे में शिक्षित और सचेत करने की एक जन जागरूकता पहल है। आंकड़े बताते हैं कि भारतीय पश्चिमी देश के लोगों के मुकाबले 10 साल पहले ही हृदय रोग से ग्रसित हो जाते हैं। इसके अलावा हर 33 सेकंड में एक भारतीय की हृदय रोग की वजह से मृत्यु हो जाती है। इसीलिए देश के सम्मानित इंडियन मेडिकल फ्रेटर्निटी के साथ मिलकर Dil Se Dil Tak Healthy Heart टॉक शो अभियान की शुरुआत सन 2018 में की गई थी। Dil Se Dil Tak Healthy Heart टॉक शो को लाखों भारतीयों ने सराहा और हजारों भारतीय इस अभियान से जुड़े, जिसे देखते हुए Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh के मंच पर देश के सुप्रसिद्ध हृदय रोग विशेषज्ञ एकजुट होकर हमें हृदय रोग के लक्षणों, कारणों और उपचार के बारे में बताते हैं। साथ ही साथ हमें एक healthy heart लाइफस्टाइल के बारे में भी जागरूक करते हैं। इसी श्रृंखला में आज हमारे साथ इंदौर स्टूडियो में मौजूद हैं doctor Manoj Bansal, doctor Suyash Tate, doctor Paritosh Rajput और डॉक्टर वत्सल कायल। आप सभी का ही इंदौर स्टूडियो में तहे दिल से स्वागत है। आज आप हमें बताएंगे हृदय रोग के लक्षण, कारण और बचाव के बारे में। साथ ही साथ हम चर्चा करेंगे एक healthy heart लाइफस्टाइल के बारे में भी। चलिए कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं और सबसे पहला सवाल डॉक्टर मनोज बंसल मेरा आपसे है। हृदय रोग क्या किसी भी उम्र के लोगों को प्रभावित कर सकता है या ये किसी पर्टिकुलर एज ग्रुप में देखा जा सकता है, या कोई लिंग या हेरिडिटरी या कोई अन्य कारण है जो हृदय रोग के रिस्क फैक्टर्स को बढ़ाते हैं?
देखिए, हमारा जो हृदय है वो एक मांसपेशियों से बना पंप है जो पूरे शरीर को खून सप्लाई करता है। हृदय को स्वयं को जो खून चाहिए वो तीन नलियों से उसे प्राप्त होता है। इन नलियों में यदि कोई ब्लॉकेज उत्पन्न होता है उससे हृदय रोग पैदा होता है। तो हृदय रोग जो है उससे अब कोई भी उम्र अछूती नहीं है। बीते वर्षों में युवाओं में भी हृदय रोग तेजी से देखने को मिला है। तो 20 वर्ष से लेकर के 60-70 वर्ष तक सभी उम्र के लोग हृदय रोग से प्रभावित हो सकते हैं। जिन परिवारों में हृदय रोग की हिस्ट्री है, जहां माता-पिता, ग्रैंड पेरेंट्स या फर्स्ट कजिन्स के अंदर हृदय रोग है, उन परिवारों में किसी भी सदस्य को हृदय रोग होने की संभावना ज़्यादा रहती है। महिलाओं के मुकाबले पुरुषों में हृदय रोग ज़्यादा होता है, लेकिन एक बार मीनोपॉज हो जाए उसके बाद महिलाओं में भी पुरुषों के समान ही हृदय रोग होने की संभावना रहती है। तो युवाओं में भी पिछले दिनों हृदय रोग काफ़ी तेज़ी से उभरा है। ये एक महत्वपूर्ण और चिंता का विषय है।
डॉक्टर सुयश, मेरा अगला प्रश्न आपसे है। आप हमें ये बताइए, किसी व्यक्ति को कैसे पता लग सकता है कि उसे ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है? वो कैसे पता लगा सकता है कि उसका हृदय स्वस्थ है या नहीं? और ब्लड प्रेशर मैनेजमेंट में एक हेल्दी लाइफस्टाइल और मेडिसिन का क्या महत्व है?
थैंक यू मैम, बहुत अच्छा प्रश्न उठाया आपने हाइपरटेंशन के बारे में। सो ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है और ब्लड प्रेशर एक साइलेंट किलर है क्योंकि उसका सीधा असर हमारे heart पे पड़ता है। जहाँ तक ब्लड प्रेशर का सवाल है तो 90% ऑफ द केसेस में ब्लड प्रेशर एक लाइफस्टाइल की डिसीज़ है, जिसमें कोई कारण ना होते हुए भी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर जो नॉर्मल रेंज है 120 बाई 80 उससे काफ़ी हायर साइड पे पाया जाता है। ब्लड प्रेशर के कुछ कॉजेज ऐसे हैं जिन्हें हम ट्रीट कर सकते हैं, जिन्हें सेकेंडरी हाइपरटेंशन कहते हैं। उसके लिए ज़रूर कुछ टेस्ट हैं, जैसे कि इकोकार्डियोग्राफी है, रीनल डॉपलर है, ब्लड के कुछ टेस्ट हैं, थायराइड के टेस्ट हैं, एंडोक्राइन टेस्ट हैं। ये सारे टेस्ट हम करके सेकेंडरी ब्लड प्रेशर को बीट कर सकते हैं। लेकिन जो प्राइमरी ब्लड प्रेशर जिसे इसेंशियल हाइपरटेंशन कहते हैं, वो सबसे ज़्यादा 90% ऑफ केसेस में वही पाया जाता है, जो कि एक लाइफस्टाइल की डिसीज़ है। सो, जैसा आपने बताया कि लाइफस्टाइल के बारे में हम लोगों को सबसे ज़्यादा ध्यान देना ज़रूरी है। सो लाइफस्टाइल केवल एक बहुत कॉमनली यूज्ड टर्म हो गया है आजकल, लेकिन उसमें अगर हम उसकी डेप्थ में जाएं तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है उसका हमारी डाइट। सो हमें हेल्दी डाइट की तरफ ध्यान देना ज़रूरी है ब्लड प्रेशर के लिए, जिसमें कि नमक की मात्रा काफ़ी कम रहेगी और फ्रूट्स और वेजिटेबल की मात्रा काफ़ी ज़्यादा रहेगी। साथ ही रेगुलर एक्सरसाइज तो हमें कम से कम 20 से 30 मिनट का एक moderate walk, moderate intensity exercise जिसमें वॉकिंग इंक्लूडेड है, वो हम हफ्ते के सातों दिन या कम से कम 6 से 7 दिन हफ्ते में करें तो वो हमारे लिए बेटर रहेगा। साथ ही जो एडिक्शंस हैं जैसे कि स्मोकिंग है, टोबैको है, अल्कोहल है, ये इसका इंटेक निकोटिन ब्लड प्रेशर को काफ़ी मात्रा में बढ़ा देता है। सो इसको हमें अवॉइड करना है। और रेगुलर स्लीप सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। खाना पीना रहना, रोटी कपड़ा मकान के बाद में जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट हमारी लाइफ में आता है वो आता है स्लीप का, जो हमेशा इग्नोर्ड रहता है। तो 6 से 8 घंटे की एक प्रॉपर स्लीप, साथ ही योगा, मेडिटेशन और इस तरह के जो भी रिलैक्सिंग एक्सरसाइजेज हैं वो सारे हमें अपनी लाइफ का पार्ट बनाना चाहिए। इसके बाद भी ब्लड प्रेशर कभी भी आपको चेहरे से देख के पता नहीं चलेगा, तो उसके लिए आपको रेगुलर अपने ब्लड प्रेशर का टेस्ट, जैसा कि हमने डिस्कस किया कि 20 साल से ऊपर के सभी व्यक्ति को आज की तारीख में कोई भी heart की problem as well as blood pressure की प्रॉब्लम हो सकती है, तो उन्हें 20 साल से ऊपर सभी लोगों को अपना ब्लड प्रेशर का रेगुलर चेकअप करते रहना चाहिए। और मेडिसिन का जहाँ तक सवाल है, सो एक बहुत कन्फ्यूजन रहता है लोगों को कि मेडिसिन स्टार्ट होने के बाद में लाइफ लॉन्ग लेना पड़ेगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जैसे जैसे आप अपने लाइफस्टाइल के चेंजेस करते जाएंगे और आपका ब्लड प्रेशर एक नॉर्मल रेंज के अंदर आ जाएगा, तो डेफिनेटली डॉक्टर्स खुद आपकी मेडिसिन को धीरे धीरे करके कम कर देंगे। लेकिन मेडिसिन जब तक आप ले रहे हैं तो रेगुलरली लेना बहुत ज़रूरी है। उसमें एक दिन लिया, दो दिन नहीं लिया, ये फ्लक्चुएशन ब्लड प्रेशर को और ज़्यादा बढ़ा देते हैं। सो, ज़रूरी है कि अगर आप मेडिसिन स्टार्ट करते हैं तो अपने डॉक्टर के रेगुलर टच में रहें और मेडिसिन को धीरे धीरे करके टेपर ऑफ करते जाएं जैसे जैसे आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में आता है।
डॉक्टर परितोष, अगला प्रश्न मेरा आपसे है, आप हमें ये बताइए कि कोलेस्ट्रॉल और हृदय रोग के बीच में क्या संबंध होता है, हार्ट ब्लॉकेज के लक्षण क्या होते हैं, और साथ ही साथ आप हमें ये भी बताइए क्या ऐसी कोई नियमित जांच है जिससे ब्लॉक्ड आर्टरी को डायग्नोस किया जा सकता है?
सो, काफ़ी अच्छा सवाल पूछा है आपने। आज के ज़माने में जब हम इतने सारे हृदय की बीमारियाँ देख रहे हैं, heart attack, हार्ट ब्लॉकेजेस वगैरह के बारे में हम सुन रहे हैं, तो एक सबसे बड़ा कॉमन टर्म हमारे सामने आता है जिसको हम बोलते हैं कोलेस्ट्रॉल। सो गूगल पे या किताबों में और पेपर्स में हम काफ़ी पढ़ते हैं कोलेस्ट्रॉल के बारे में। सो बेसिकली कोलेस्ट्रॉल क्या है? कोलेस्ट्रॉल एक एसेंशियल फैट है बॉडी का, जो कि बॉडी की जो सेल्स होती हैं उनकी वॉल्स को बनाने में काम आता है। बड़ी कोलेस्ट्रॉल की मात्रा जब एक लिमिट से ज़्यादा बढ़ जाती है तो ये कोलेस्ट्रॉल हमारी जो आर्टरीज है, जो हमारी धमनियाँ होती हैं, जैसे कि हार्ट की कोरोनरी आर्टरीज होती हैं, ब्रेन की आर्टरीज होती हैं, बॉडी की कोई भी आर्टरी होती है, तो उसकी जो वॉल्स होती हैं, दीवारें होती है, उसमें जाके जमा होने लग जाता है। और ये जब एक तय सीमा के ऊपर जमा होना शुरू हो जाता है तो इसकी वजह से हमारी जो आर्टरीज होती हैं वो हार्डन होने शुरू हो जाती हैं, मतलब ये कठोर होती चली जाती है, इन पे कैल्शियम का डिपोजिशन होता है। और ये जब एक लिमिट से ज़्यादा ब्लॉकेज हो जाता है तो इसकी वजह से हमें heart attack वगैरह की बीमारियाँ हो सकती हैं। रिसेंटली कुछ स्टडीज़ पाई गई हैं जिनमें पता चला है कि जो एथेरोस्क्लेरोसिस है वो हमारी लाइफ के फर्स्ट डेकेड ऑफ लाइफ से ही शुरू हो जाता है। सो ये बीमारी आज की तारीख में या पचास या साठ साल की बीमारी नहीं रह गई है, ये बीमारी हमारे जीवन शैली का एक काफ़ी बड़ा हिस्सा बन चुकी है और हमारे बचपन से ही इसका शुरुआत हो जाती है कोलेस्ट्रॉल डिपोजिशन की। दूसरा, अगर कोलेस्ट्रॉल डिपोजिशन हुआ है आपकी हार्ट की आर्टरीज में, जिसको हम एथेरोस्क्लेरोसिस बोल रहे हैं, इसके लक्षण सामान्यतः ये जो देखने को मिलते हैं वो ये होते हैं जैसे कि अगर किसी व्यक्ति को चलने फिरने पे सीने में दर्द हो रहा है, भारीपन हो रहा है, सीने में जलन हो रही है, सांस फूलने की शिकायत हो रही है, भारी काम करने पे सीने में दर्द हो रहा है, या बैठे-बैठे अचानक से सीने में दर्द होना, ठंडा पसीना आना, तो ये हार्ट के ब्लॉकेजेस के एक लक्षण होते हैं जिसके लिए हमें अपने डॉक्टर को तुरंत संपर्क करना चाहिए। इसको डायग्नोस करने के कुछ सामान्य टेस्ट हैं जैसे कि ब्लड प्रेशर चेक करवाना, कोलेस्ट्रॉल चेक करवाना, शुगर चेक कराना, एंड उसके बाद आपके कार्डियोलॉजिस्ट या जो स्पेशलिस्ट है उसके पास जाना और वो कुछ फिक्स टेस्ट करेंगे जैसे कि ईसीजी हुआ, उसके बाद इको, फिर टीएमटी, एंड अगर रिक्वायरमेंट होगा तो उसके आधार पे आपके डॉक्टर आपको बताएंगे कि भाई हार्ट की एंजियोग्राफी वगैरह की ज़रूरत पड़ सकती है, जिसमें अपने ब्लॉकेजेस के बारे में पता चल सके और हम उसका प्रॉपर इलाज कर सकें समय पर।
डॉक्टर वत्सल कयाल, मेरा अगला प्रश्न आपसे है कि दिल का दौरा पड़ने के चेतावनी संकेत क्या होते हैं और अगर मुझे दिल का दौरा पड़ रहा है तो उस स्थिति में मुझे क्या करना चाहिए?
काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है ये। जैसा कि हम लोगों ने बात की अभी कि कोलेस्ट्रॉल का डिपोजिशन धमनियों में धीरे-धीरे होता रहता है एवं ये कोलेस्ट्रॉल के ऊपर एक झिल्ली होती है जिसे हम इंटीमा कहते हैं, जिससे ये बंधा हुआ रहता है। अगर किसी दिन अचानक ये झिल्ली फट जाती है तो उस दिन ये धमनी पूरी तरह से 100% बंद हो सकती है। इसी 100% बंद होने को हम heart attack बोलते हैं।
इसके मुख्य लक्षण क्या हैं? इसमें सबसे इंपॉर्टेंट लक्षण है छाती में दर्द, यानी सीने में दर्द। एक मुट्ठी भर हिस्से में यहाँ से दर्द चालू होता है, जो दोनों हाथों में भी जा सकता है, पीठ में जा सकता है। कई बार इसके साथ ठंडा पसीना भी आ सकता है, सांस फूल सकती है, चक्कर आ सकते हैं, बेहोश हो सकते हैं। कुछ मरीजों में, खासकर शुगर के मरीजों में, छाती में दर्द नहीं होता, तो इन लोगों में सांस फूलना एक इंपॉर्टेंट सिम्टम है heart attack का। कई लोग घर पर पेट की जलन, एसिडिटी को भी अनदेखा कर देते हैं, पर कई बार ये दर्द भी heart attack का हो सकता है। तो इसमें जो कि हमारा अगला प्रश्न का दूसरा भाग भी है कि ऐसे में क्या करना है, तो इस समय पे घरेलू नुस्खे हमको नहीं अपनाने हैं, तुरंत कोई भी नज़दीकी चिकित्सक के पास जाना है या नज़दीकी अस्पताल जाना है। वहाँ पर यूजुअली अगर इस प्रकार के सिम्टम्स आपको हैं तो वो सलाह देंगे एक ईसीजी करने के लिए। कई बार ईसीजी से ही हमको पकड़ में आ जाता है कि यह heart attack है। अगर ईसीजी से कई बार नहीं भी पकड़ में आता है तो एक ब्लड टेस्ट आपको बता सकते हैं, ट्रोपोनिन आई, जिससे भी हमें मालूम पड़ सकता है कि ये दिल का दौरा हुआ है। तो ऐसे में हमको घर के नुस्खे नहीं अपनाने और तुरंत किसी नज़दीकी अस्पताल में जाना है।
डॉक्टर मनोज बंसल, अब मैं आपसे जानना चाहूँगी, क्या बिना किसी नोटिसेबल सिम्टम्स के भी दिल का दौरा पड़ सकता है? क्या ऐसे कोई हिडन रिस्क फैक्टर्स होते हैं heart से संबंधित जिनकी जानकारी लोगों को नहीं होती है? यदि हाँ, तो इसके बारे में हमारे दर्शकों को जागरूक करें।
अब बहुत ही अच्छा प्रश्न है। देखिए, कई बार साइलेंट heart attack मतलब बिना किसी लक्षण के दिल का दौरा पड़ गया, और डायबिटीज़ के जो मरीज़ होते हैं, तो दर्शक मित्रों, डायबिटीज़ के जो मरीज़ होते हैं उनमें कई बार साइलेंट heart attack हो सकते हैं, क्योंकि उनके अंदर जो नर्व सप्लाई होती है उसको नुकसान होता है। तो बिना छाती में दर्द या भारीपन या घबराहट के भी इन लोगों को कई बार दिल का दौरा पड़ सकता है। तो डायबिटीज़ के मरीजों को ज़्यादा सतर्क रहना है। अगर कोई भी बेचैनी, पसीना आना या आ, सांस लेने में दिक्कत हो तो उनको एक बार मेडिकल सलाह ज़रूर लेनी चाहिए, कहीं वो दिल का दौरा तो नहीं है। दूसरी बात रिस्क फैक्टर्स की, तो देखिए हृदय रोग एक lifestyle डिजीज़ है, जीवन शैली से जुड़ा रोग है। जीवन शैली से जुड़े हुए रिस्क फैक्टर्स हमको सुधारने होंगे, जैसे तंबाकू का सेवन, या वो पान मसाले के रूप में हो या धूम्रपान के रूप में हो। नमक का इंटेक हमारा एक आम भारतीय आठ से दस ग्राम नमक रोज़ लेता है, जबकि विश्व स्वास्थ्य संगठन के हिसाब से हमें रोज़ दो से तीन ग्राम नमक ही लेना है। शुगर का कंजम्पशन कम करें, खाने में कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करना है तो अपने खाने में घी तेल तला हुआ हम करेंगे। साथ ही जिन लोगों को ब्लड टेस्ट में कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ आया है, जिनके परिवार में कोलेस्ट्रॉल की दिक्कत है, माता पिता या रिश्तेदारों में, वो भी अपना कोलेस्ट्रॉल का टेस्ट करा करके उसको नियंत्रित करें। 45 मिनट कम से कम हम रोज़ चलें, सीडेंट्री लाइफस्टाइल ना रखें, एक एक्टिव लाइफस्टाइल रखें, कोई भी गेम्स या स्पोर्ट्स से जुड़े रहें। भारत पूरी दुनिया को अब योग, पूरी दुनिया में योग की राजधानी बनाए, तो क्यों ना हम योग और प्राणायाम को अपने जीवन शैली का एक हिस्सा बनाएं। इन सभी चीज़ों को यदि हम पालन करेंगे तो हम हृदय रोग से बचे रहेंगे, और यही वो रिस्क फैक्टर्स हैं जिनको हम कहीं नज़रअंदाज कर देते हैं।
डॉक्टर सुयश, आप हमें बताइए, क्या heart disease के अर्ली डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट के लिए हाल ही में कोई नए टेक्निकल डेवलपमेंट हुए हैं जिससे पेशेंट्स को ट्रीटमेंट में मदद मिल सकती है?
जी बिल्कुल, कार्डियोलॉजी जो है वो रिसेंटली देखा जाए तो सबसे एडवांस साइंस है और लास्ट पिछले कई दशकों में जितना डेवलपमेंट कार्डियोलॉजी में हुआ है उतना शायद ही किसी दूसरी ब्रांच में हुआ है। सो heart की बीमारी के बारे में हम लोग जैसे ईसीजी, इको और टीएमटी, ट्रेडमिल टेस्ट के बारे में तो सभी लोग जानते ही हैं। अभी रिसेंट जो टेस्ट एडवांसमेंट्स हैं नॉन इन्वेजिव कार्डियोलॉजी में, उसमें हम लोग CT coronary angiography, cardiac MRI, stress perfusion test और कार्डियक पेट, ये सारे टेस्ट हैं जो हम heart की उन बीमारियों को भी डायग्नोज कर पा रहे हैं जो पहले काफ़ी समय तक डायग्नोज नहीं हो पाती थी। साथ ही अगर मैं बात करूं कि जिन लोगों को heart का अटैक आया है और उन्हें इलाज की ज़रूरत है, सो इलाज में भी आजकल रिसेंट डायग्नोसिस के लिए जैसे ट्रोपोनिन का टेस्ट है, साथ ही जो हम लोग एंजियोग्राफी एंजियोप्लास्टीज करते हैं वो भी काफ़ी एडवांस्ड हो गया है, जिसके अंदर हम लोग इमेजिंग करके heart की वेसल के बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं कि उसमें जो ब्लॉकेज है वो किस वजह से आया है, उसका वेसल का साइज़ क्या है, स्टेंट किस टाइप से, उसमें किस टाइप के स्टेंट की ज़रूरत है। अगर उसमें कैल्शियम है तो हम लोग उस कैल्शियम को ब्रेक करने के लिए भी काफ़ी सारी टेक्नोलॉजीज आ गई हैं, जैसे कि रोटा एब्लेशन या फिर लिथोट्रिप्सी के बलून्स आ गए हैं। तो अब वो पहले का जो एरा है वो काफ़ी चेंज हो गया है और अब कार्डियोलॉजी में शायद ही कोई ऐसी बीमारी है या फिर कोई ऐसी चीज़ है जो हम लोग नहीं ट्रीट कर पा रहे हैं। साथ ही जिन पेशेंट्स का heart काफ़ी वीक हो गया है उनके लिए कार्डियक ट्रांसप्लांट की भी आजकल जो फैसिलिटीज़ हैं वो काफ़ी बेहतर हो गई हैं और काफ़ी शहरों में अवेलेबल हैं। सो अब हमें heart के पेशेंट्स को पहली बात तो ये है कि बड़े शहरों की तरफ रेफ़र नहीं करना पड़ता, हमारे ही शहर में हम लोग सारी फैसिलिटी प्रोवाइड कर पा रहे हैं। और heart के पेशेंट्स के जो देरी होती थी डायग्नोसिस में वो बच गई है, तो उसकी वजह से जो heart का पंपिंग है जिसे इजेक्शन फ्रैक्शन कहते हैं उसे प्रिजर्व कर लिया जा रहा है और अर्ली डायग्नोज करके अर्ली उसे इंटरवीन किया जा रहा है, जिसमें एंजियोग्राफी एंजियोप्लास्टी करके सो heart की बेसिक जो स्ट्रक्चर्स है उसको वापस नॉर्मलाइज करने में बहुत कम समय लग रहा है।
डॉक्टर परितोष, आप हमें बताइए कि किसी को पेसमेकर की आवश्यकता कब होती है और पेसमेकर कितने प्रकार के होते हैं?
सो, मैं इस सवाल का शुरू, इसका जवाब मैं इस तरह से शुरू करना चाहूँगा। जैसे कि हमारे घरों में दो तरह की लाइंस होती हैं, एक होती है पानी की पाइपलाइन और एक दूसरी होती है इलेक्ट्रिसिटी की लाइन। उसी प्रकार हमारा जो heart होता है उसमें भी जो पानी की लाइन होती है वो होती है हमारी कोरोनरी आर्टरीज, जिससे कि हमारे heart को ब्लड सप्लाई मिलती है। एक दूसरी हमारी heart की जो पंपिंग को बना के रखने के लिए होती है इलेक्ट्रिक लाइन, जिसकी वजह जिसको हम बोलते हैं, जिसका हम पेसमेकर होता है, जो कि एसए नोड होता है हमारे बॉडी का, हमारे heart का। तो जब इसकी बीमारी आ जाती है उसकी वजह से कभी-कभी हमारे दिल की धड़कन जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो सकती है, काफ़ी ज़्यादा कम हो सकती है, जिसकी वजह से बेहोशी आना, चक्कर आना, अचानक गश खा के गिर जाना, ये सारे सिम्टम्स होते हैं। सो इन कंडीशंस में जब आपकी दिल की धड़कन बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गई है, आपको बेहोशी आ रही है, उन केसेस में हम पेसमेकर का उपयोग करते हैं, जिससे कि हमारी heart की जो पंपिंग है वो इम्प्रूव हो सके, हमारी heart की इलेक्ट्रिक वायरिंग रिफर्बिश हो सके, एक रिप्लेनिश हो सके प्रॉपर तरीके से।
दूसरा, पेसमेकर्स के कई प्रकार होते हैं। एक पेसमेकर होता है सिंगल चेम्बर जिसमें एक तार लगता है। दूसरा होता है डबल चेम्बर पेसमेकर जिसमें दो तार लगते हैं, एक एट्रियल में लगता है, एक वेंट्रिकल में लगता है। इसका डिसीजन आपके डॉक्टर लेता है आपसे डिस्कस करने के बाद कि आपको किस तरह का पेसमेकर चाहिए। रिसेंट एडवांसमेंट्स में एक नए तरह के पेसमेकर्स भी आने लगे हैं जो कि बाईवेंट्रिकुलर पेसमेकर होते हैं, जिसमें होता यह है बेसिकली जो पेशेंट्स जिनमें लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक नाम की एक बीमारी होती है, उनका heart काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो गया होता है, उन पेशेंट्स में इस पेसमेकर यूज़ किया जाता है और इसके यूज़ करने के बाद जो सूटेबल कैंडिडेट्स होते हैं उनमें उनकी heart की पंपिंग लगभग नॉर्मल लेवल तक आ जाती है, जिसकी वजह से उनके जो सांस फूलने की शिकायतें वगैरह होती हैं वो काफ़ी कम हो जाती हैं। सो इस प्रकार मोटे मोटे तौर पे तीन प्रकार के पेसमेकर्स होते हैं। एक चौथे प्रकार का पेसमेकर होता है जिसको ए आई सी डी बोलते हैं, जिसमें ये होता ये है कि जैसे हमारे कोई पेशेंट्स हैं जिनका दिल की पंपिंग बहुत ज़्यादा कमज़ोर है और उनको रिपीटेड वेंट्रिकुलर टैकीकार्डियास की बीमारी है, तो उन पेशेंट्स में इस तरह का पेसमेकर लगाया जाता है जो कि इमरजेंसी सिचुएशन में जब आपके दिल की धड़कन बहुत ज़्यादा खराब हो गई है, उसको वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया हो रहा है, तब एक छोटा सा शॉक देके आपकी जान बचाने का काम कर सकता है।
डॉक्टर वत्सल, आप हमें बताइए कि heart disease के मैनेजमेंट में रेगुलर ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग के साथ साथ लाइफस्टाइल, डाइट और एक्सरसाइज का क्या महत्व है?
जी हाँ, ये सभी जो आपने कहा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम बात करेंगे ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग की। ये क्यों ज़रूरी है? क्योंकि ब्लड प्रेशर एक साइलेंट डिसीज़ है। ये आपको पता नहीं पड़ेगा कि आपका ब्लड प्रेशर कितना है। हो सकता है कि आपका ब्लड प्रेशर 180 हो, पर वो कुछ भी सिम्टम नहीं आएगा। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है उसकी जांच करना। इसीलिए heart disease में भी रेगुलर ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग काफ़ी आवश्यक है। रेगुलर ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग में भी हमारे जो टारगेट्स हैं ब्लड प्रेशर के, वो हैं systolic blood pressure less than 120 यानी 120 से कम, एवं डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर 80 से कम यानी 80 से कम, जो नीचे वाला ब्लड प्रेशर आम भाषा में हम बोलते हैं। दूसरा आपने कहा डाइट। डाइट यानी स्वस्थ आहार, वो तो हम आज सभी लोग जान रहे हैं कि स्वस्थ आहार का कितना ज़्यादा योगदान है एक हेल्दी लाइफस्टाइल के लिए। उसमें हरे पत्ते की सब्जियां, फ्रूट्स, ये सब चीज़ें ज़्यादा हमको मात्रा में लेना है। दूसरा कोलेस्ट्रॉल यानी ज़्यादा वसा वाली चीज़ें, उन सबको हमको कम रखना है, खास करके एनिमल प्रोडक्ट्स, ये सबसे ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल युक्त चीज़ होती है जिसको हमको कम करना है। तेल घी चिकनाई को कम करना है डाइट से। और एक और चीज़ आपने कही एक्सरसाइज, तो एक्सरसाइज में ना, ना सिर्फ फिजिकल एक्सरसाइज आती है जैसे कि वॉकिंग, जॉगिंग, ये तो करना ही है। वर्ल्ड heart फेडरेशन भी रिकमेंड करता है कि at least thirty minutes walking, brisk walk यानी तेज चाल से चलना, वो आपको हफ्ते में कम से भी कम पाँच दिन तो करना ही है। दूसरा योग एवं मेडिटेशन, ये भी मैं समझता हूँ कि एक्सरसाइज से ज़्यादा इंपॉर्टेंट योगा और मेडिटेशन है जो heart को हेल्दी रखता है और स्वस्थ रखता है। Thank you.
आप सभी ने हृदय रोग के बारे में हमारे दर्शकों को बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियां दी हैं। जाते जाते आप उन्हें क्या संदेश देना चाहेंगे? डॉक्टर मनोज बंसल, आपका क्या कहना है?
मैं दर्शकों को संदेश बहुत शॉर्ट में देना चाहूँगा, A B C D E ए यानी अल्कोहल का उपयोग ना करें, बी यानी ब्लड प्रेशर को जांच करवाएं और यदि हाई ब्लड प्रेशर से पीड़ित हैं तो उसको नियंत्रित रखें, सी यानी अपने कोलेस्ट्रॉल लेवल्स को चेक कराएं और नियंत्रण में रखें, डी यानी डायबिटीज़, अपने शुगर लेवल्स टेस्ट कराएं और यदि शुगर आती है तो उसको दवाइयों के माध्यम से नियंत्रित करें, और ई यानी एक्सरसाइज, जैसा कि हमारी सबकी चर्चा हुई है, एक्सरसाइज करें और फिट रहें।
डॉक्टर सुयश तातेड़, आप क्या कहना चाहेंगे हमारे दर्शकों से?
सभी के लिए यह है कि अगर आपको heart का कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप अपनी लाइफस्टाइल पे ध्यान दीजिए कि फ्यूचर में आपको कोई heart का प्रॉब्लम ना हो। लाइफस्टाइल में जो चीज़ें हमने डिस्कस की है उस पर इंडिविजुअली हर चीज़ पे आप ध्यान दीजिए तो ओवरऑल आपका लाइफस्टाइल ठीक रहेगा। साथ ही जिनको heart का पहले से प्रॉब्लम है, अटैक आ चुका है, बाईपास या एंजियोप्लास्टी हो चुका है, वो लोगों के लिए भी यही संदेश है कि आप घबराएं नहीं, पहले तो अपना लाइफस्टाइल सुधारें, साथ में जो आपकी मेडिकेशंस हैं, जो ड्रग्स हैं, जो आपके डॉक्टर हैं, उनके कंटिन्यूस टच में रहें और इलाज में कोई भी लापरवाही ना करें। heart attack आपकी लाइफ का एक इवेंट हो सकता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप वापस से अपनी नॉर्मल लाइफ पे नहीं आ सकते। सो, आप अगर एक रेगुलर डाइट प्लान और रेगुलर लाइफ स्टाइल को फॉलो करेंगे और प्रॉपरली अपनी मेडिकेशंस लेंगे तो वापस से आप अपना बैक टू नॉर्मल लाइफ और एक हेल्दी लाइफ को कंटिन्यू कर सकते हैं। Thank you.
Doctor Paritosh, आपका क्या संदेश है दर्शकों के लिए?
तो मेरा संदेश ये है कि कभी भी अपने सिम्टम्स को इग्नोर ना करें। अगर आपको सीने में दर्द हो रहा है, जलन हो रहा है, तो उसको एसिडिटी ना माने, क्योंकि एसिडिटी का इलाज काफ़ी हद तक सामान्य है, संभव है, लेकिन अगर वो heart attack हुआ तो उसके काफ़ी बड़े कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं। दूसरा, heart की बीमारी अगर आपको है, अगर एंजियोप्लास्टी या बाईपास हो रखी है, तो उसके बाद भी नॉर्मल लाइफस्टाइल जी पाना बहुत ज़्यादा मुमकिन है। आजकल तकनीक इतनी ज़्यादा बेहतर हो गई है, दवाइयाँ इतनी अच्छी हो गई हैं कि हमारी heart की जो बीमारियाँ हैं, heart जो कमज़ोर हो गया है, वो काफ़ी हद तक सामान्य स्थिति तक पहुँच जाता है।
डॉक्टर वत्सल, आप क्या कहना चाहते हैं दर्शकों से?
मैं सब, मैं दर्शकों को यही सलाह देना चाहता हूँ कि एक अच्छा लाइफस्टाइल फॉलो करें। सबसे इंपॉर्टेंट एक बैलेंस्ड डाइट, स्वस्थ आहार लें। दूसरा, नियमित व्यायाम करें, योगा करें, मेडिटेशन करें। चौथा, स्मोकिंग और स्मोकिंग एवं तंबाकू, इसका सेवन नहीं करें। अगर आपको कोई मेडिसिन दी गई है तो उसको नियमित रूप से लेते रहें, क्योंकि heart की मेडिसिन ऐसी होती है जिसे नियमित रूप से लेते रहना है। अगर हम बीच में छोड़ते हैं तो वो वापस से heart की बीमारी कर सकती है। और चौथा, एक हेल्दी लाइफस्टाइल को फॉलो करते रहें।
बहुत ज़रूरी है कि हम समझें, हृदय रोग एक जीवन शैली से जुड़ा हुआ रोग है। एक स्वस्थ जीवन शैली को अपनाना होगा और हृदय रोग के जो रिस्क फैक्टर्स हैं, धूम्रपान, तंबाकू का seven, high cholesterol levels, high blood sugar levels, salt और शुगर का अत्यधिक सेवन और अपने जीवन में एक्सरसाइज का कम होना, इन सबको समझते हुए अपनी जीवन शैली को हमें मॉडिफाई करना होगा और एक स्वस्थ जीवन शैली को अपनाते हुए हृदय रोग को पछाड़ना होगा। नमस्कार।
आज के समय में हमें एक्सरसाइज के लिए जो समय नहीं निकल पा रहा है और सेडेंटरी लाइफस्टाइल हो रही है, उसके लिए मैं यही कहना चाहूँगा कि आप जो भी काम कर रहे हैं, जिधर भी जा रहे हैं, कोशिश करिए कि आप नेचुरल वे में या तो साइकिलिंग करते हुए जाएं या फिर पैदल जाएं, ताकि आपकी एक्सरसाइज का एक तरीका वो भी हो जाए। लिफ्ट का उपयोग कम करें और डे टू डे लाइफ के अलावा भी अपने दिन में 15 से 20 मिनट का समय निकालें, जिसमें कुछ नहीं तो केवल वॉकिंग कर लें।
हमारी जो ड्रास्टिकली चेंजिंग लाइफस्टाइल है, हमारा स्ट्रेस लेवल्स है, हमारी ईटिंग हैबिट्स है, हमारा लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटी है, इसकी वजह से हमारी heart की जो बीमारियां हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही हैं। सो, मेरा ये आपसे अपील है कि आपके जब भी कोई परेशानी हो तो उसके आप सिम्टम्स को कभी इग्नोर ना करें। जब heart की हमें परेशानियां होती हैं, मुख्यतः जो heart की कोरोनरी आर्टरीज होती हैं, उनके ब्लॉकेजेस की जो बीमारी होती है उसके कुछ प्रमुख सिम्टम्स होते हैं, जैसे चलने फिरने पे सीने में दर्द होना, भारीपन होना, जलन होना, सांस फूलना, ठंडा पसीना आना। इनको कभी भी हल्के में ना लें और अपने ये सिम्टम्स होने पे तुरंत ही अपने नज़दीकी डॉक्टर को या किसी भी हॉस्पिटल में आप संपर्क करें।
अगर आपको शुगर एवं ब्लड प्रेशर है तो इसकी नियमित जांच करते रहें एवं उसकी बराबर दवाइयाँ लेते रहें। अगर आपको कोई दवाई भी चलती है तो उन दवाइयों को भी नियमित रूप से लेते रहें। और सबसे अंत में अगर आपको कुछ भी सिम्टम्स हैं तो उसे इग्नोर नहीं करें, क्योंकि ये सिम्टम ही आगे जाके हृदय की बीमारी को बढ़ा सकते हैं। तो कुछ भी लक्षण है तो उसे तुरंत हम नज़दीकी चिकित्सक के पास जाएं एवं उसका इलाज कराएं। धन्यवाद।
एक हृदय को स्वस्थ कैसे रखा जा सकता है, इस बारे में आज कार्यक्रम ने हमने बहुत महत्वपूर्ण चर्चा की है। आप सभी ने इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी, इसलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहेंगे। हमें पूरी उम्मीद है कि हमारे दर्शकों ने ये सभी जानकारियों को बहुत ध्यान से सुना होगा और आप सभी इसका पालन भी अवश्य ही करेंगे। अधिक जानकारी के लिए लॉगिन करना ना भूलें फेसबुक पेज Dil Se Dil Tak Healthy Heart को, और आप हमसे जुड़ सकते हैं यूट्यूब, इंस्टाग्राम और ट्विटर के माध्यम से भी। लॉगिन करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।